हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे किस राज्य में किस प्रकार का भोजन खाया जाता है, राइट। और यह CTET एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आज का होगा। तो यहाँ पे हेडिंग है, देख सकते हैं आप लोग, राज्यों के भोजन, राइट। यहाँ पे लिखा हुआ है राज्यों के भोजन, राइट। पहले तो है पकाने के तरीके देख लीजिए, उसके बाद आगे चलते हैं, राइट। चलिए, यहाँ पे लिखा हुआ है पकाने के तरीके, भून कर, उबाल कर, तल कर, सेक कर, मतलब चार तरीके से खाना पकाया जाता है, राइट। फूलों की घाटी उत्तराखंड में है। फूलों की घाटी कहाँ पे है? उत्तराखंड में है, यह याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, यूपी मतलब उत्तर प्रदेश से शुरू करते हैं और बढ़ेंगे आगे। देखिए, अगर यूपी का बात करें तो कचनार के फूल की सब्जी पूछता है एग्जाम में कि कचनार के फूल की सब्जी किस राज्य में खाई जाती है, तो कचनार के फूल की सब्जी यूपी में खाई जाती है, राइट। अब आगे देखिए, यहाँ पे इस प्रकार का होता है, अगर आप देखना चाहते हैं तो इस प्रकार का कचनार का फूल का, यही कचनार का फूल है, इसी का सब्जी बना हुआ है, राइट। चलिए आगे देखते हैं इसी से और रिलेटेड। अब महाराष्ट्र का बात करें तो महाराष्ट्र में ये है, महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकौड़े बनते हैं। महाराष्ट्र में जो है सहजन के फूल के पकौड़े बनते हैं। देखिए, सहजन इस प्रकार के पौधे होते हैं और इसका फूल यह होता है, इसका पकौड़ा लोग महाराष्ट्र में खाते हैं। तो अगर पूछेगा, मिलान करने वाला रहता है, राइट ना, मिलान करने वाला रहता है, मतलब एक साइड से चार वो स्टेट दिया रहेगा और उससे उसके अपोजिट में रहेगा चार प्रकार का भोजन का नाम दिया रहेगा हेर फेर करके, और आपको वहाँ पे सही करना होता है। चलिए महाराष्ट्र, अब यहाँ पे लिख लिखा हुआ देखिए, बहुत से फूल जैसे गुलदावरी, जिनिया से रंग भी बनाए जाते हैं, उन रंगों से कपड़े भी रंगे जाते हैं, जैसे राइट ना, जैसे कुछ फूल होते हैं जिससे रंग बनाया जाता है और रंग रंग से कपड़े को रंगा जाता है। अब यहाँ पर लिखा हुआ सब्जी में होता है खाने योग्य भाग, राइट। गुलाब में एक फूल है, पूछेगा कि केला में क्या होता है, तो केला में फूल और फल, सेब में फल होता है, सरसों पत्ते और बीज, कचनारी फूल। इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आ गया असम, क्या है? असम। तो असम को समझना है, यहाँ लिखा हुआ असम, बोरा असम में खाए जाने वाले चावल की किस्म है। बोरा असम में खाए जाने वाले चावलों की किस्म है और बोरा यहाँ असम में बिहू त्यौहार मनाया जाता है, यह इंपॉर्टेंट है अपने CTET एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है गोवा और गोवा एंड कश्मीर, क्या है? गोवा एंड कश्मीर। तो देखिए गोवा में मछली को नारियल के तेल में तथा जम्मू कश्मीर में सरसों के तेल में तला जाता है। जैसे जम्मू कश्मीर में सर, जम्मू कश्मीर में मछली को सरसों तेल में तला जाता है और गोवा में नारियल के तेल में, याद रखिएगा। और इस प्रकार का होता है, देख लीजिए यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट है गुजरात। यहाँ पकवान है, किस राज्य में किस प्रकार का पकवान होता है, तो गुजरात यहाँ दिख रहा होगा आपको। गुजरात के प्रमुख खाद्य ढोकला, चटनी वाले चावल, मिठाई है। गुजरात के प्रमुख खाद्य ढोकला, चटनी वाले चावल और मिठाई है। नेक्स्ट है वलसाड स्टेशन गुजरात में है। वलसाड स्टेशन कहाँ पे है? तो गुजरात में है, याद रखिएगा। वलसाड स्टेशन गुजरात में है। यहाँ बटाटा वड़ा पूरी साग मशहूर है, तो यहाँ का गुजरात का यह पकवान है। अब आगे देखते हैं हांगकांग, यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। हांगकांग में सांप का व्यंजन खाया जाता है जिसे लिंगहू फेन कहते हैं। In Hong Kong snakes are used as a food and that is called as linghu fen. यही है सांप के मतलब सांप के व्यंजन यहाँ बनता है, इसको कहते हैं। यहाँ हांगकांग में लिंगहू फेन, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हांगकांग में कहाँ पे सांप का व्यंजन खाया जाता है तो हांगकांग में, और जो सांप का व्यंजन खाया जाता है उसका क्या नाम है तो आपका लिंगहू फेन, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं केरल। क्या है, केरल में नारियल, यहाँ पे लिखा हुआ है केरल में नारियल के पेड़ होते हैं, वह चावल की खेती होती है। केवल केरल में नारियल के पेड़ अधिक देखने को मिलता है और चावल की खेती होती है। केले के फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है। पूछेगा केले के फूल की सब्जी कहाँ खाया जाता है तो केरल में, याद रखना है। Bananas flower are used for vegetable in Kerala. Kerala bilingual है, आपको जैसा मर्जी, अगर English देखना चाहते हैं तो English में पढ़ लीजिए, बाकी हिंदी में तो हम बता ही रहे हैं। चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक इडली डोसा चावल। देखिए केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक में इडली डोसा चावल मुख्य रूप से खाया जाता है, वहाँ का प्रमुख व्यंजन है, समझ रहे हैं ना। केरल, तमिलनाडु और कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका, यह जो है अरब, ये जो है तमिलनाडु को छोड़ के बाकी कर्नाटक, केरल ये अरब सागर से सटता है, राइट ना। और वहाँ पे जो है इडली डोसा चावल खाया जाता है मुख्य रूप से। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ केरल में, और केरल के बारे में और है। देखिए केरल में टैपियोका ज़मीन के नीचे उगाया जाता है, यह एक प्रकार का फल है। अब पूछेगा कि टैपियोका कहाँ पे खाया जाता है, टैपियोका का दूसरा नाम कप्पा है, कसावा भी इसको कहा कहा जाता है। मतलब देखिए टैपियोका को हम आपको बताते हैं, टैपियोका को जो है केरल में, टैपियोका को केरल में कप्पा भी कहा जाता है, राइट। कप्पा याद रखिएगा, कप्पा रहे या टैपियोका रहे या कसावा रहे, कंफ्यूज नहीं होना है, कसावा उसको कहते हैं। तो यह टैपियोका का यह अदर नेम है, राइट ना, जो केरल में मुख्य रूप से खाया जाता है। और आपको बताते हैं इससे रिलेटेड बातें। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, लिखा हुआ है कि केरल में टैपियोका ज़मीन के नीचे उगाया जाता है, यह एक प्रकार का फल है जिसे केरल के लोग उबाल कर खाते हैं। टैपियोका को कसावा और कप्पा भी कहा जाता है। साबूदाना टैपियोका में बनाया जाता है। साबूदाना कहाँ बनाया जाता है तो टॉपी टैपियोका से बनाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे जो है यह इस प्रकार का टैपियोका होता है, देख सकते हैं आप इस प्रकार से। इसी प्रकार का केरल में यह एक बात और याद रखिएगा, टैपियोका जो है फल तो है लेकिन यह जो है यह एक प्रकार का जड़ है, राइट ना। यह धरती के अंदर होता है, जैसे जिस प्रकार से आलू होता है, और यही यही है आपका टैपियोका से बना हुआ व्यंजन। अब नेक्स्ट है वल्लम लकड़ी, केरल के बारे में दिया हुआ है। वल्लम लकड़ी की बनी छोटी नाव होती है जो केरल में पाई जाती है। पूछेगा कि वल्लम लकड़ी की नाव कहाँ पाई जाती है तो केरल में पाई जाती है। Vallam is a small wooden boat found in Kerala. Next है केरला में मलयालम भाषा बोली जाती है। केरला में कौन भाषा बोली जाती है? Malayalam. Malayalam language is spoken in Kerala, right. Malayalam में माँ की बड़ी बहन को बलियम्मा कहते हैं। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट CTET के एग्जाम इस बार हम की बार फिर से ट्रेंड करेगा क्वेश्चन। मलयालम में माँ की बड़ी बहन को बलियम्मा कहते हैं और नानी को अमुम्मा कहते हैं, चाचा को चिटप्पन और चाची को कंजुम्मा कहते हैं और पिता को अप्पा कहते हैं। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, बीस अगस्त को यह क्वेश्चन ट्रेंड कर सकता है, राइट ना। देखिए एक बार और मैं बताता हूँ, मलयालम, केरल में मलयालम भाषा बोला जाता है। Malayalam language is spoken in Kerala.
मलयालम में, मलयालम भाषा में माँ की बड़ी बहन को, हम लोग बिहार में माँ के बड़ी बहन को कहते हैं क्या, मौसी कहते हैं। तो केरल में जो है मौसी को बलियम्मा कहा जाता है। और नानी को हम लोग जो यहाँ नानी कहते हैं, नानी को अमुम्मा कहते हैं केरल में। चाचा को चिटप्पन कहा जाता है और चाची को कंजुम्मा कहते हैं और पिता को अप्पा कहते हैं। याद रखिएगा गाइस। एक बारी मैं इसको English में पढ़ दूँ, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि in Malayalam mother's elder sister is called Valiyamma and maternal grandmother is called Ammumma, uncle is called Chittappan and aunts is called Kanjumma Kunjamma and father is called Appa. याद रखिएगा गाइस, बाइलिंगुअल है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट। अभी केरल के बारे में ख़त्म नहीं हुआ, मैं विश्वास करता हूँ और जानता भी हूँ कि अगर यह केरल से जितने भी मैं बता रहा हूँ वह आपको अच्छे से याद हो जाता है, जान जाते हैं, तो एक नंबर आपका CTET एग्जाम में 20 अगस्त को फिक्स हो जाएगा। देखिए लिखा हुआ है केरल में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए फेरी नाव का प्रयोग किया जाता है। पूछेगा कि कहाँ पे एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए फेरी नाव का यूज किया जाता है, तो वह राइट जवाब हो जाएगा उसका केरला। लिखा हुआ ferry boat is use to go from one place to another in Kerala. याद रखिएगा गाइज, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट को देखनिए, लिखा हुआ है केरल को मसालों का बगीचा भी कहते हैं। केरल को मसालों का बगीचा कहते हैं। पूछेगा कि मसालों का घर या मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है, तो केरल को कहा जाता है। और फूलों का घाटी कहा जाता है उत्तराखंड को, याद रखिएगा गाइस। यहाँ लिखा हुआ केरल को मसाले का बगीचा कहते हैं। यहाँ तेजपत्ता, काली मिर्च, इलायची आदि को उगाया जाता है। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट, तेजपत्ता, काली मिर्च, इलायची को कहाँ उगाया जाता है, तो केरल में। Kerala is also known as the garden of spices where bay leaves, black pepper, अब है cardamom E T C are grown, right. अब देख लीजिए यहाँ पे जो है केरल के निकटवर्ती राज्य तमिलनाडु, कर्नाटक है। केरल के निकटवर्ती राज्य तमिलनाडु मतलब केरल से सटा हुआ है, समझ रहे हैं ना, कर्नाटक और तमिलनाडु याद रखिएगा। The adjacent state of Kerala is Tamil Nadu and Karnataka, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, अभी इसका केरल को खत्म नहीं हुआ है, इसको आसान ना समझना है, हल्का में नहीं लेना है गाइस। इसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम है। केरल की राजधानी कहाँ है? Thiruvananthapuram. Its capital is Thiruvananthapuram. गुजरात से केरल तक की यात्रा के बीच में, गुजरात से केरल तक की यात्रा के बीच में महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्य पड़ते हैं। और यह यह जो राज्य है यह दक्षिणी मतलब ऊपर उत्तर और नीचे दक्षिण, मतलब दक्षिण भारत का यह जो स्टेट है, राइट ना। The state of Maharashtra and Kerala fall in the middle of the journey from Gujarat to Kerala, right ना। अब नेक्स्ट यहाँ पे है कोझिकोड केरल में है। कोझिकोड एक शहर है जो केरल में अवस्थित है। मल्ला, मल्लापुरम जिला केरल में है। मल्लापुरम कहाँ पे है? तो केरल में है। केरल में मल्लापुरम जिला है, याद रखिएगा, कोझिकोड केरल में है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब गोवा के बारे में दिया हुआ है तो नहीं, अभी केरल के बारे में दिया हुआ है। लिखा हुआ गोवा से केरल तक रेल रास्ते में बिरानवे सुरंग और दो हज़ार पुल पड़ते हैं। पूछेगा गोवा, एक बात और याद रखिएगा गोवा से रिलेटेड, यहाँ पे गोवा दिया हुआ है, गोवा जो है भारत का जनसंख्या के हिसाब से सबसे छोटा राज्य गोवा है, राइट ना, सॉरी क्षेत्रफल के हिसाब से। अब यहाँ पे जो है गोवा से अगर आप केरल जाते हैं रेल से, रेल के रास्ते में, तो आपको बिरानवे वो सुरंग पड़ेगा और दो हज़ार पुल पड़ते हैं। The rail route from Goa to Kerala consist of ninety two tunnels and two thousand bridges, right. तमिलनाडु Bharat के दक्षिण में स्थित है, राइट ना, तमिलनाडु भारत के दक्षिण में स्थित है। इसके पड़ोसी राज्य केरल, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश है guys. Tamil Nadu is located in the south of India, its neighbouring state are Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh, याद रखिएगा गाइस। चलिए अब जो है एक और व्यंजन आ गया है उंधियू। सर्दियों में खेत में ही ताज़ी सब्जियों को मसालों के साथ एक मटके में भरते हैं और उसको सील बंद कर देते हैं। और कोयले के अंगारों में मटकों को उल्टा रखकर सब्जी को पकाया जाता है। इस पकी सब्जी को कहते हैं गुजराती में उंधियू। अब पूछेगा कि उंधियू व्यंजन कहाँ पे बनाया जाता है गाइस, तो गुजराती में कैसे बनाया जाता है, तो पहले तो एक मटका रहता है, मटका को सील पैक कर दिया जाता है और उसको उल्टे, हम लोग बट्टू में बनाते हैं खाना, देखिए यहाँ पे बट्टू में ऐसे ही रखते हैं, वो लोग उल्टा रखता है इसको, राइट ना। चलिए आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट यह है, नेक्स्ट लिखा हुआ है उंधियू के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटियों को खाया जाता है। उंधियू के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटी को खाया जाता है, साथ ही मक्खन, दही और छाछ भी ली जाती है। याद रखिएगा गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के इस, आ, मतलब CTET एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, खाद्य पदार्थों का संरक्षण, प्रिजर्वेशन ऑफ फूड्स। खाद्य पदार्थों का संरक्षण इसलिए आवश्यक है क्योंकि हमारे वातावरण में उपस्थित सूक्ष्मजीव हमारे भोजन पदा-, सॉरी भोज्य पदार्थ को प्रदूषित खराब कर देते हैं। भोज्य पदार्थ के संदूषित खराब होने के मुख्य कारण है भोज्य पदार्थ को नम स्थानों और खुला रखने में धूल के कण, मक्खियों, फफूंद व जीवाणु आदि उसे खराब कर देती है, जिससे उसके पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं और वह खाने योग्य नहीं रहता है। अभी इससे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप अगर स्किप भी करिएगा तो चलेगा, लेकिन अब जो आएगा उसको स्किप ना करना है गाइस। एक इसको देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा इंपॉर्टेंट तो है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, सुखना, क्या है सुखाना, तो धूप में भोज्य पदार्थों को सुखाना या पुरानी तथा बहुप्रचलित विधि, इस, इस विधि में सूर्य की किरणें से प्राप्त ऊष्मा द्वारा भोज्य पदार्थ में सुखा, भोज्य पदार्थ को सुखाया जाता है, जिससे इनमें उपस्थित जल की मात्रा वर्षी वर्ष वाष्पीकृत हो जाती है और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि कम हो जाती है। धूप में अनाज, दालें, पापड़, बड़ी, चिप्स, सेवैया, आंवला, गोभी, मेथी आदि सब सुखाया जाता है। जैसे आप देखते होइएगा जब अचार डलाता है शीशा वाला डिब्बा में, तो शीशा को सुखाया जाता है क्योंकि उसमें नमी रहता है, अगर नमी रहता है तो उसमें जीवाणु भी रहता है, उसमें रखिएगा अचार तो वह सड़ेगा, इसलिए उसको अच्छे से सुखाया जाता है, राइट ना।
ये भी इंपॉर्टेंट था गाइज। तो चलिए नेक्स्ट, ठंडे स्थान पर रखना। ठंडे स्थान पर रखना, जैसे लिखा हुआ गुत्थे हुए आटे, हरी सब्जियां व फलों को गीले कपड़े में ढककर कुछ समय के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। दूध, दही, पकी हुई सब्जी आदि भोज्य पदार्थों को किसी बर्तन में रखकर उन्हें ठंडी पानी में रखकर भी सुरक्षित किया जा सकता है। यह भी ट्रेंड होता है CTET के एग्जाम में और मैं मानता हूँ कि ट्रेंड होगा ही होगा। आजकल घरों में भोज्य सामग्री को संरक्षित करने के लिए फ्रिज का उपयोग किया जाता है। अधिक मात्रा में फल एवं सब्जियों को सुरक्षित रखने के लिए प्रशीतन गृह कोल्ड स्टोरेज का भी उपयोग किया जाता है। रेफ्रिजरेटर को निम्न ताप पर जीवाणु निष्क्रिय हो जाते हैं, राइट ना। चलिए आगे यहाँ पे उबालना है, क्या है, जैसे देखिए दूध जल्दी खराब होता है तो इसलिए दूध को जो है बार बार उबालते हैं, उबालते रहिएगा तो दूध खराब नहीं होगा। जैसे लिखा हुआ उबालने की प्रक्रिया में अधिक तापमान के कारण हानिकारक जीवाणु नष्ट हो जाते हैं, इसलिए घरों में दूध को उपयोग के पूर्व उबाला जाता है। पीने के पानी को भी जीवाणु रहित करने के लिए उबाला जाता है। यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस अब आपको बताते हैं। यहाँ पे हम यहाँ पे देखिए यानी वह खाने की चीज़ों को जल्दी खराब होने से बचाने के लिए घरेलू उपाय, घरेलू नुस्खे। यह EVS पढ़िएगा आप लोग NCERT में, तो वहाँ पे बुक में अच्छे तरीके से दिया हुआ है और बाकी बुक का एकदम शॉर्ट में दिया हुआ है जो यह इंपॉर्टेंट है CTET के लिए। चीज़ें घरेलू उपाय यहाँ दिया हुआ, पहले घरेलू उपाय इस साइड है और चीज़ें यहाँ दूध, दूध को आ, मतलब उसको ख़राब होने से बचाने के लिए उबालते हैं। हरा धनिया को गीले कपड़े में लपेट कर रखते हैं या फ्रिज में रखते हैं। पके हुए चावल को एक कटोरे में डालकर पानी के बर्तन में रखते हैं। प्याज लहसुन को खुले में रखते हैं नमी से बचाकर, नहीं तो प्याज लहसुन सड़ेगा, इसलिए प्याज और लहसुन को जो है घर में टांग के रखा जाता है गाइस, आप लोग देखे होइएगा। चलिए नेक्स्ट एक है मिड डे मील। यहाँ मध्यान्ह जो सर गवर्नमेंट स्कूल में यह बच्चों को दिया जाता है, जैसे लिखा मध्याह्न भोजन स्कीम देश के 2408 ब्लॉकों में एक केंद्रीय प्रायोजित स्कीम के रूप में 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को आरंभ की गई थी, राइट। ये याद रखिएगा मिड डे मील का जो कब आरंभ किया गया था तो 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, यह इम्पोर्टेंट नहीं है गाइज, हम आपको बताते हैं। ये देखिए यह इम्पोर्टेंट है, यह जो है EVS, EVS जो है EVS बुक में क्या है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो इसका नाम है दादी माँ की नुस्खा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है तुमने दादी, एक मिनट इसको बढ़ाते हैं, यहाँ पे जगह है ही, चलिए यहीं पर रहने दीजिए। लिखा तुमने दादी माँ के कुछ नुस्खे के बारे में तो सुना होगा जिन जिनमें फूलों का इस्तेमाल होता है। यहाँ पर एक नुस्खा दिया है जिसमें गुलाब जल इस्तेमाल किया गया है, राइट। जैसे दादी माँ का नुस्खा में है गुलाब जल और ग्लिसरीन बराबर मात्रा में मिलाकर शीशी में भर लो, इसमें कुछ बूंद नींबू की डालो, नींबू की बूंद डालो और इसके इस्तेमाल से सर्दी में त्वचा नहीं फटती है। तो यह दादी माँ की नुस्खा दिया हुआ है शरीर त्वचा न फटने के रिस्पेक्ट में। तो गुलाब जल हो गया, ग्लिसरीन हो गया, उसमें नींबू को डाल दीजिए और वह अपनी त्वचा पर लगाइएगा सर्दी में तो मतलब त्वचा नहीं फटेगा सर्दी में, राइट। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे लिखा हुआ है, या इसको देख लीजिए, इत्र के बारे में दिया हुआ है। क्या तुमने कभी इत्र की शीशी खुलने पर उसकी खुशबू का मज़ा लिया है? तो लिया होगा भाई। इत्र एक, इत्र की एक छोटी सी शीशी भी बहुत सारे फूलों से बनती है। जो सेंट होता है, जिसको परफ्यूम बोला जाता है गाइस, वह भी जो है फूलों से बनती है। और एक यह जो है ट्रेंड करता है क्वेश्चन क्या, उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला इत्र के लिए मशहूर है। अब एक बात याद रहेगा, तेलंगाना में जो है, तेलंगाना में पोचमपल्ली शहर है जो साड़ी के लिए मशहूर है, मशहूर क्या है, मशहूर है। उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला इत्र के लिए प्रसिद्ध है। इत्र जो जिसको परफ्यूम बोला जाता है, यहाँ के पर पास के इलाके में ट्रकों से भरकर फूल आते हैं, लाए जाते हैं, फिर उनसे इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। कन्नौज में इस काम में हज़ारों लोग लगे हुए हैं। केरल में कन्नौज जिला है जहाँ पे इत्र का प्रोडक्शन होता है गाइस, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है मच्छर से होने वाले रोग, यह मोस्ट इंपॉर्टेंट, मच्छर से होने वाले मस्किटोज बोर्न डिसीज, मच्छरों से मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया रोग होता है। पूछेगा कि मच्छरों को काटने से कौन सा रोग होता है, तो डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया। लिखा हुआ है यहाँ dengue, malaria and chikungunya disease spread by mosquitoes. मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे की और हमारे शरीर की गर्मी में से हमें ढूंढ लेते हैं। यहाँ लिखा mosquitoes find us by the smell of our body, specially on the soles of the feet and the heart of our body. मच्छर पानी में अंडे देते हैं। मच्छर कहाँ पर अंडे देते हैं? पानी। Mosquitoes lays eggs in water. अब अभी मच्छर से रिलेटेड बात दिया हुआ है, यहाँ मक्खी क्या है, देखिए मक्खी से बीमारी फैलता है जिसको कहते हैं डायरिया, हैजा, कोलेरा आदि बीमारियाँ फैलती है। मक्खियाँ टाइफाइड भी फैलता है इससे। अपने पैर में बीमारी के कीटाणु लाती है और यह जब यह बिना ढके खाने पर बैठती है तो उसे दूषित कर देती है, उस खाने को खाकर हम बीमार पड़ जाते हैं, राइट। तो पूछेगा मक्खी से कौन बीमारी फैलता है, डायरिया हो गया, हैजा हो गया, इस प्रकार का बीमारी, डिप्थीरिया होगा, यह भी लिखा हुआ disease like cholera, diarrhoea, cholera etc are spread by fly flies bring disease germ on their feet and when it sits on food uncovered it contaminate it and we fall it after eating that food. चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ लिखा हुआ है क्या, यही है, उसके बारे में दिया हुआ है। किसके बारे में? मक्खी के बारे में। देखिए मलेरिया यहाँ पे लिखा हुआ है, मलेरिया मादा एन एनोफिलीज मच्छर के काटने से प्लाज्मोडियम नाम प्रोटोजोआ से होता है। मलेरिया जो है मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है, जो यहाँ पे लिखा प्लाज्मोडियम नाम प्रोटोजोआ से होता है। मलेरिया में ठंड लागकर कपकपी के साथ बुखार आता है। मलेरिया परीक्षण में तनाव रक्त में मलेरिया परजीवी पाए जाते हैं। अभी आगे आपको बताते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ जो है ईवीएस में आपका दिया हुआ है, यहाँ ब्लड टेस्ट के बारे में दिया हुआ है, राइट ना। देखिए यहाँ पर खून की जांच का रिपोर्ट दी गई है, इसमें किन शब्दों का पता चल रहा है कि मरीज को मलेरिया है। जैसे कि मलेरिया का दवाई भी यहाँ बताया हुआ है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं नेम इसका है रजत, एज है इलेवन और यह मेल है, राइट ना। और यहाँ लिखा रोग की पहचान, ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार, यही क्या है, ये क्या है, मतलब यह जो बताया हुआ है, जो कि क्या कहते हैं, खून रिपोर्ट है, रिपोर्ट में बताया गया है मतलब कि क्या होता है मलेरिया, ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार और खून में मलेरिया के जीवाणु पाए गए हैं, यही इसका रिपोर्ट है, राइट ना। और इसमें और समझ लीजिए, मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। यह भी ट्रेंड करता है गाइस। पूछा कि मलेरिया की दवाई किस पेड़ की छाल से बनाई जाती है, तो सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबाल कर और छान कर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। Most important, most important guys. अब हम इसको ख़त्म करते हैं बहुत जल्दी। लिखा हुआ है वर्षा के बाद मलेरिया ज़्यादा फैलता है, डेंगू अक्टूबर से दिसंबर तक फैलता है, राइट ना। मच्छर के लार्वे का रंग भूरा होता है, मच्छर के लार्वे का रंग भूरा होता है। मलेरिया की दवा कुन्नैन सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। अभी बताएं आपको मलेरिया की दवा जो है कुन्नैन, कुन्नैन पेड़ है जिसके छाल से बनाया जाता है। अब ये क्या दिया हुआ है आप लोग देखे होइएगा, एक क्या ये, ये यही है कुन्नैन पेड़ का जो छिलका है, इसी से मलेरिया का दवा बनाया जाता है, याद रखिएगा आप, देख लीजिए, ये तो याद रखने वाला नहीं है। यानी कि डेंगू का मच्छर साफ पानी में अंडे देते हैं, डेंगू का मच्छर साफ पानी में अंडे देते हैं। मलेरिया के विषय में पुरानी अवधारणा थी कि गंदगी में जहरीली गैसें से यह बीमारी फैलती है, बट तालाब में मच्छरों को लार्वा को खाने हेतु गैम्बूसिया मछली पाली जाती है, तेल भी डालते हैं जिससे O2 समाप्त हो जाती है, मतलब ऑक्सीजन समाप्त हो जाती है और उसका जो है लार्वा मर जाता है और मच्छर ज़्यादा नहीं फैलता है। एक देखिए मलेरिया का जो खोज किया था उसका नाम दिया हुआ वैज्ञानिक का रोनाल्ड रॉस है। रोनाल्ड रॉस ने खोज की कि मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, इसका पता उन्होंने सिकंदराबाद के अस्पताल में लगाया। देखिए एक रोनाल्ड रॉस है, पूछेगा कि मलेरिया का खोज किसने किया, तो रोनाल्ड रॉस ने किया। कहाँ किया, तो सिकंदराबाद अस्पताल में किया। यहाँ पे अब एक बार और समझिए, रोनाल्ड क्या लिखा हुआ, रोनाल्ड रॉस ने खोज की कि मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, इसका पता उन्होंने सिकंदराबाद के अस्पताल में लगाया। अब आगे यहाँ पे लिखा हुआ है जब मलेरिया का यहाँ खोज किए, कौन किए खोज आपको मालूम होगा, या रोनाल्ड रॉस मलेरिया खोज किए, तो इनको उन्नीस सौ दो में, उन्नीस सौ दो में इन्हें इस पर नोबेल पुरस्कार मिला, राइट ना, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया मलेरिया के खोज करने के कारण। इन मच्छरों का रंग भूरा व पंख छट्टीदार थे, उनके पेट में जीवाणु रहते हैं। उन्नीस सौ पाँच में उनकी मृत्यु हो गई। किन की? रोनाल्ड रॉस की। पूछेगा रोनाल्ड रॉस की मृत्यु कब हुआ, तो उन्नीस सौ पाँच में हुआ। अब यहाँ पे लिखा हुआ मच्छरों से बचने के लिए उपाय यह जानते हैं। और बाकी वीडियो को एंड करते हैं। रुके हुए पानी में या इकट्ठे हुए पानी में मलेरिया के मच्छर पैदा होते हैं, इसलिए मच्छरों के प्रजनन को रोकने के लिए पानी में तेल डाल डालना उचित रहता है। इससे पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है तथा और ऑक्सीजन की आपूर्ति रुक जाती है, जिससे मच्छर का लार्वा मर जाता है। गाइस चलिए अब यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, मैं आप क्या आप मच्छरों को दावत दे रहे हैं। दावत का मतलब होता है कि आप बुला रहे हैं, राइट ना। ये देख लीजिए, ये सावधान, ये हम बताते हैं, बाकी ख़त्म करेंगे। जब मलेरिया डेंगू चिकनगुनिया हो सकता है कब, आस पास ये वाला पॉइंट आप पढ़िए, आस पास पानी जमा न होने दे, गड्ढों को भर दे, पानी के बर्तन टंकी कूलर को साफ रखें, हर हफ्ते सुखाएं, तालाबों में मछलियाँ छोड़ें ताकि वे मच्छर के लार्वे को खा जाए, मच्छरदानी का इस्तेमाल करें, जमे हुए पानी में मिट्टी का तेल छिड़के। यह मलेरिया डेंगू चिकनगुनिया से मतलब क्या है, बचने का उपाय है। अब यहाँ एनीमिया दिया हुआ है, डिसीज के बारे में दिया हुआ है, यह पढ़ेंगे अगले दिन, बाकी आपको हम बताते हैं। ये देखिए आप, पेट्रोलियम के बारे में है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बताते हैं, बट ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का जो है हम वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।